नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल पे। दोस्तों HAL को जल्द ही रिक्वेस्ट फॉर कोटेशन मिल सकती है उसके ट्रेनर जेट HTT-40 के लिए। आज इसी के ऊपर बात करेंगे। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो दोस्तों आपको बता दें कि लास्ट ईयर ही डिफेंस एक्विजिशन काउंसिल ने एक्सेप्टेंस ऑफ नेसेसिटी जारी किया था 106 HTT-40 aircraft के लिए, और अब हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड को जल्द ही रिक्वेस्ट फॉर कोटेशन यानी कि RFQ मिल सकता है हिंदुस्तान टर्बो ट्रेनर यानी HTT-40 aircraft के लिए। और दोस्तों इस ट्रेनर जेट ने लास्ट ईयर ही critical six turn spin test capability का प्रदर्शन भी किया था और इस टेस्ट की क्लियरेंस से ये फुल ऑपरेशनल क्लियरेंस के नजदीक आ गया था। और दोस्तों अभी तक बात करें तो HTT-40 aircraft ने न केवल एयर स्टाफ रिक्वायरमेंट जो कि Indian Airforce की तरफ से इश्यू की जाती है उसे पूरा किया है, बल्कि और भी कई एरियाज के अंदर ये आगे आ गया है जो कि ट्रायल्स के लिए जरूरी होते हैं। और दोस्तों HTT-40 aircraft ने HAL के अंदर ही कई स्ट्रिंग ऑफ इलेबोरेट टेस्ट को पूरा किया था, जिसे Indian Airforce की टीम ने भी मॉनिटर किया था और उसके बाद में डिक्लेयर किया था कि ये रूकी पायलट के लिए सेफ है और साथ ही ट्रेनर प्लेन के लिए सारे स्टैंडर्ड पूरे करता है। और दोस्तों माना जा रहा है HTT-40 deal 8,722 करोड़ रुपए के करीब हो सकती है और HAL का प्लान है कि इसे रॉकेट और लाइट बॉम्ब से भी इक्विप किया जाएगा ताकि इंटरनेशनल मार्केट में भी इसे प्रमोट किया जा सके एक लाइट स्ट्राइक एयरक्राफ्ट के लिए जो कि लो कन्फ्लिक्ट एरिया के अंदर ऑपरेशनल हो सकता है। और HAL चीफ ने यह भी बताया था कि बहुत सी कंट्रीज ने इसकी प्रोक्योरमेंट के लिए अपना इंटरेस्ट दिखाया है। तो ऐसे में दोस्तों न केवल ये एक बेहतरीन ट्रेनर जेट साबित होगा, बल्कि दोस्तों ये एक लाइट अटैक एयरक्राफ्ट के रूप में भी काम कर सकेगा और इंडिया की डिफेंस मैन्युफैक्चरिंग के लिए ये बहुत बड़ी अचीवमेंट होगी। धन्यवाद, जय हिंद।